आज हम नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट करेंगे, यूनिट फोर, जिसका नाम है वर्क एनर्जी एंड पावर। हमारा इसमें टॉपिक रहेगा the dot product of two vectors. The dot product of two vectors A vector and B vector represented by A vector dot B vector. इसको हम डॉट पढ़ते हैं, ध्यान रखना है इसमें। And it is a scalar quantity which is equal to product of the magnitudes of A and B and cosine of the smaller angle between them. तो ये आपका dot product रहता है जिसमें आपने डॉट बीच में लगाया होता है और इसकी वैल्यू होती है A B cos of theta. ये मैग्नीट्यूड्स हैं, इसमें वेक्टर नहीं लगाएँगे। अब इसको अगर हम ज्योमेट्रिकली समझना चाहें तो यहाँ देखेंगे, यहाँ पे हमारे पास रहेगा ए वेक्टर और ये रहेगा बी वेक्टर, इनके बीच में रहता है एंगल थीटा। इसका बी वेक्टर का जो कंपोनेंट यहाँ आएगा वो होगा आपका बी कॉस ऑफ थीटा। ठीक है, ये प्रोजेक्शन अगर आप ऊपर से बनाते हो तो एंगल के साथ कौन सा कंपोनेंट आता है, बी कॉस ऑफ थीटा। तो ए वेक्टर और बी कॉस ऑफ थीटा कैसे होंगे, सेम डायरेक्शन में होंगे। इसी तरह अगर आप ए की प्रोजेक्शन लेते हो ऊपर की तरफ को, तो यहाँ पे आपका जो ये वाला कंपोनेंट है ये बनेगा ए कॉस थीटा, क्योंकि एंगल के साथ है, और ये बी वेक्टर की डायरेक्शन में हो गया। तो आप जो A vector dot B vector है उसको लिख सकते हो ए, ये इसका हो गया ए और ये बी कॉस थीटा, या फिर लिख सकते हो बी और ए कॉस ऑफ थीटा। तो दोनों का जो, दोनों को अगर कैलकुलेट करोगे तो रिजल्ट आपका A B cos of theta ही आएगा। अब आपने इसको यूनिट वेक्टर्स की टर्म में समझना है। हमने छोटी क्लासेस में पढ़ा है कि आपके जो रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स होते हैं वो होते हैं एक्स वाई एंड जेड। और एक बात इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट रहती है कि एक्स और वाई के बीच में एंगल 90 डिग्री होता है, वाई और जेड के बीच में एंगल 90 डिग्री होता है, और जेड और एक्स के बीच में भी एंगल क्या होता है, 90 डिग्री। तो इसीलिए इनको रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स कहा जाता है। अगर हम I डॉट आई की बात करें, मतलब यूनिट वेक्टर सेम डायरेक्शन में रहते हैं, दोनों एक ही डायरेक्शन में वेक्टर लेंगे तो उनका मैग्नीट्यूड आपको पता है, यूनिट वेक्टर यूनिट का मतलब ही वन होता है, तो उनका मैग्नीट्यूड हो गया वन वन, और कॉस कितना आएगा दोनों के बीच में एंगल, क्योंकि सेम डायरेक्शन में है तो जीरो डिग्री। तो दो यूनिट वेक्टर जो सेम हो उनका dot product आपका वन आता है। इसी तरह जे डॉट जे का भी वन आएगा और के डॉट के का भी वन आएगा। तो दो यूनिट वेक्टर जो सेम डायरेक्शन में है उनका रिजल्टेंट क्या आता है, वन। अब वही कोई दो यूनिट वेक्टर ले रहे हैं जो आपके क्या है 90 डिग्री पे हैं, तो 90 डिग्री पे होने की वजह से एंगल क्या बनेगा, कॉस 90 डिग्री। ठीक है, मैग्नीट्यूड तो वन वन ही आएगा, लेकिन एंगल क्या है दोनों के बीच में, कॉस 90, और कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, जीरो। तो अगर आपने दो डिफरेंट यूनिट वेक्टर्स लिए रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में, तो उनका रिजल्टेंट क्या आएगा, जीरो आएगा। तो बाकी के पेयर भी आप देख सकते हो, जे और के का भी जीरो आएगा और के और आई का भी जीरो आएगा। तो रिजल्टेंट आपका वन कब होगा, जब दोनों यूनिट वेक्टर सेम होंगे। उसके अलावा अगर आपने डिफरेंट कर दिए तो दोनों का रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये आपने ध्यान में रखना है। इसके बाद हम बात करते हैं work की। work आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा है कि जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाते हो और उस फोर्स की डायरेक्शन में कोई ऑब्जेक्ट मूव करता है, डिस्प्लेस होता है, तो हम कहते हैं कि work हुआ। ठीक है, तो हम एज्यूम कर लेते हैं एक फोर्स एफ, जिसका एंगल है थीटा विद the horizontal, और हम कहते हैं कि कोई बॉडी है जिस पे हमने जो फोर्स एफ लगाई है वो उस, उस बॉडी को फोर्स एस डिस्टेंस पे डिस्प्लेस कर देती है, ठीक है। तो हम अगर देखें तो फोर्स का कौन सा कंपोनेंट है जो उसको डिस्प्लेस कर रहा है, तो कंपोनेंट आपने एंगल के साथ कौन सा बनाना होता है, एफ कॉस थीटा। तो that means F का एफ कॉस थीटा कंपोनेंट जो है वो ऑब्जेक्ट को मूव कर रहा है एस डिस्टेंस पे। तो हमारा जो वर्क होगा that will be force into displacement. कौन सी फोर्स जो उसको डिस्प्लेस कर रही है, वो कौन सा कंपोनेंट है, एफ कॉस थीटा। तो डब्ल्यू कितना आ जाएगा, F S cos of theta. फिर हमने पढ़ा what is cos theta, it is a dot product. तो डब्ल्यू कितना आ जाएगा, F vector dot S vector, ठीक है। तो क्योंकि ये dot product है, work के बराबर है, तो that means work कैसा हुआ, it is a scalar quantity, ठीक है। ये आपने समझना है कि आपको पेपर में क्वेश्चन भी आता है कि prove that work is a scalar quantity, तो आपको ये एक्सप्रेशन में बताना पड़ेगा कि वर्क क्या है, dot product है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का, और dot product होने की वजह से ये एक स्केलर क्वांटिटी है। अब हम डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन में वर्क आपका एफ एस है, तो एफ की value M L T minus two, L आपको डिस्प्लेसमेंट के लिए मिलेगा, तो आपका जो रिलेशन है वो बन जाएगा M L two T minus two. फिर ये कहता है the S I unit of work क्या होती है, जूल, और सी जी एस यूनिट होती है अर्ग। रिलेशन आपको पता है, आपका वन जूल किसके बराबर होता है, टेन रेज़्ड और सेवन अर्ग के बराबर। इसके ऊपर न्यूमेरिकल देखेंगे। A constant force two I plus three J plus four K newtons produces a displacement of two I plus three J plus four K meter. What is the work done? आपको क्वेश्चन दिया गया है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दी गई है और पूछा गया है कि वर्क क्या होगा। तो सबसे पहले हमें वर्क का फॉर्मूला पता होना चाहिए, it is F vector dot S vector. फिर आपने एफ की वैल्यू और एस की वैल्यू पुट करनी है और बीच में डॉट लगाना है। फिर आपने जो रिजल्टेंट अभी पढ़ा कि दो यूनिट वेक्टर अगर सेम हो तो उनका रिजल्टेंट वन आता है, और मैग्नीट्यूड आपस में मल्टीप्लाई कर लो, I डॉट I तो वन हो गया और साथ में मैग्नीट्यूड लेंगे तो टू इंटू टू हो जाएगा। फिर वैसे ही थ्री जे और थ्री जे को लो, थ्री इंटू थ्री, ठीक है। फोर के और फोर के को लो, four into four. I dot I one हो गया, जे डॉट जे वन हो गया, के डॉट के वन हो गया, इसलिए मैंने उनको लिखा नहीं है, ठीक है। बाकी अगर आप I डॉट जे लोगे, unit vector I dot J, तो उनका रिजल्ट आपको पता है कि वो कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। जैसा कि आपको मैंने यहाँ पीछे एक्सप्रेशन में एक्सप्लेन किया, I डॉट जे क्या होगा, जीरो, तो उनको मल्टीप्लाई करने का कोई मतलब नहीं बनता है। इसी तरह डिफरेंट जो भी होंगे वो उनको अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो उनका रिजल्टेंट आपका जीरो ही आएगा। तो सिर्फ आपने सेम सेम वालों को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। उससे आपको क्या मिल जाएगा, रिजल्ट मिल जाएगा, that will be twenty nine joules. तो ये इसको सॉल्व करने का मेथड है, इसको आपने अच्छे से समझ लेना। उसके बाद हम बात करते हैं कि अगर दो वेक्टर दिए गए हैं और उनका आपका रिजल्ट दिया गया है तो आप एंगल कैसे निकालोगे? तो आपको फॉर्मूला पता है A dot B is to A B cos theta. A और बी की वैल्यू कितनी है? Two three. A dot B result भी आपको दिया गया है थ्री हंड्रेड टू। निकालना है आपने कॉस थीटा। तो कॉस थीटा यहाँ से कैलकुलेट करके आ जाएगा one by root two. One by root two की वैल्यू कितनी होती है? It is equal to cos theta के केस में फोर्टी फाइव डिग्री। तो ये आपका रिजल्टेंट आ जाएगा।